जाहिन दोस्तों, Defense Officers Academy के YouTube चानल में आपका स्वागत है आज हम फिर से कुछ sentences आपके साथ लेकर आए हैं जिनको आप अपनी daily life में use कर सकते हैं So let's get started पहला sentence जो आज के लिए है वो है रिम्जिम बारिश हो रही थी English जो इसका translation है वो है It was drizzling जब बारिश होती है, जब हलकी बारिश होती है तो उसको drizzling कहते हैं The second sentence is मुझे क्या मालूम कि वह क्यों नाराज हो गया इसका English translation है How do I know why he grew angry The third sentence is वह किस मकान में रहता है Which house does he live in तो आज हम लगोंने तीन sentences सीखे अब हमें इसे अपनी daily life में use करना है जब हमें इसे अपनी में रहता है